नमस्कार, मैं हूं मृत्युंजय कुमार झा। शाम के साढ़े पांच बज चुके हैं और अगले आधे घंटे तक आपके सवालों का सबसे बड़ा मंच तैयार है। अगर आपने कमोडिटी में ट्रेड किया है या फिर नया ट्रेड करना चाहते हैं, जानना चाहते हैं कि आपके लिए कहां पर कमाई के मौके हैं, तो आप सवाल पूछिए। नंबर आप नोट कर लें, zero double two two three double zero one six three four. इसके अलावा आप zero double two two three double zero one six three five पर भी अपना सवाल पूछ सकते हैं। और चलिए, आज की चर्चा में हमारे साथ तीन खास मेहमान होंगे। हमारे साथ अब से कुछ ही देर में आर के जेनामनी जुड़ेंगे, सीनियर साइंटिस्ट मौसम विभाग के I am D के, तपन पटेल साहब हैं H D F C securities के, Anuj Gupta I I F L securities के। आप तीनों का बहुत स्वागत है। और फटाफट मार्केट का व्यू देख लेते हैं कि मार्केट में इस वक्त क्या हो रहा है और आपको करना क्या है। तो अनुज जी, जरा बताइए कि आज शाम के लिए गोल्ड और सिल्वर पर क्या व्यू रखा जाए, क्या करना चाहिए यहाँ?
मृत्युंजय जी गुड इवनिंग। देखिए, जिस तरीके से हमने एक रेंज बाउंड मूवमेंट देखी है गोल्ड सिल्वर में और देखा है कि जिस तरीके से यू एस के डेटा आने वाला है अनएम्प्लॉयमेंट का, तो मार्केट काफ़ी दिनों से एक टाइट रेंज में ट्रेड कर रहा है और अगर हम देखें तो एक्सपेक्टेड है कि मार्केट अभी एक रेंज में रहेगा, मगर जिस तरीके से क्रूड में एक तेजी देखने को मिली तो उससे कहीं ना कहीं गोल्ड सिल्वर को सपोर्ट आता हुआ दिखाई दे सकता है। हमारा व्यू है कि मार्केट एक रेंज में रहेगा। नीचे अगर हम बात करें तो करीबन पचास हज़ार पाँच सौ का अच्छा सपोर्ट रहेगा और ऊपर में करीबन इक्यावन हज़ार चार सौ के आसपास मार्केट एक रेजिस्टेंस फेस कर सकता है। तो सपोर्ट के आसपास मिलता है करीबन पचास आठ सौ के आसपास, तो खरीदारी का ट्रेड ले सकते हैं। पचास छः सौ का स्टॉप लॉस लगाए, टारगेट इक्यावन एक सौ तक का हो सकता है। वहीं सिल्वर की अगर बात करें तो सिल्वर में भी मार्केट हम रेंज बाउंड देख रहे हैं। हमें लगता है कि सिल्वर के अंदर भी करीबन इकसठ पाँच सौ के आसपास के लेवल्स मिलते हैं, खरीदारी कर सकते हैं। बासठ पाँच सौ के आसपास आए तो वहाँ प्रॉफिट बुक कर सकते हैं और अगर बासठ पाँच सौ के आसपास अगेन मिलते हैं तो वहाँ पे बिकवाली का ट्रेड भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर भी एक रेंज बाउंड मूवमेंट रही है इकसठ हज़ार से लेकर तिरसठ हज़ार के बीच में, तो ये रेंज को फॉलो कर सकते हैं और और इस रेंज के बीच ट्रेड ले सकते हैं। जहाँ तक इंटरनेशनल मार्केट का सवाल है, हमें लगता है कि इंटरनेशनली गोल्ड अठारह सौ साठ डॉलर पे काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस फेस कर रहा है और नीचे अठारह सौ पैंतीस डॉलर के आसपास एक अच्छा सपोर्ट ले रहा है। तो इस रेंज के बीच में हमें लगता है कि गोल्ड का भाव मूव कर सकता है।
ठीक है, तो ये राय आपकी हो गई सोने और चांदी पर बाइंग की राय, इस पर आप नज़र रखिए। लेकिन कच्चे तेल का मार्केट आपको तपन पटेल जी कैसा लग रहा है, क्योंकि तीन महीने की ऊंचाई पर है क्रूड, डिमांड ज़्यादा है, सप्लाई कम है, और आप देखिए कि अमेरिका में गैसोलीन की डिमांड भी बहुत बढ़ रही है, तो क्या किया जाए क्रूड में?
जी गुड इवनिंग मृत्युंजय जी। मुझे लग रहा है क्रूड ऑयल में ट्रेंड के साथ ही जाना पड़ेगा। फंडामेंटल काफ़ी स्ट्रांग है, जिस तरह से ग्लोबल डिमांड रिकवर हो रही है और सप्लाई की भी शॉर्टेजेस है, और जो ओपेक का जो डेटा आया उसमें भी जो कमिटमेंट है वो पूरा नहीं हो पा रहा है। सेकंड, जो ये रशिया और यूक्रेन का जो वॉर चल रहा है, तो रशिया का
अच्छा, लगता है हमारा संपर्क उनसे टूट गया, हम दोबारा उनसे जुड़ेंगे। आपका व्यू अनुज जी कच्चे तेल को लेकर?
देखिए, कच्चे तेल में हम देखें तो एक सौ बीस डॉलर के ऊपर जब से ब्रेकआउट लिया है एक सौ तेईस के आसपास, तो अच्छा खासा मोमेंटम रहा है। फंडामेंटल साइड जाएं तो यहाँ पे डेफिनेटली सप्लाई शॉर्टेज है। यू एस की इन्वेंट्री भी हमने यहाँ पे ड्रॉडाउन होते हुए देखी है। हमें लगता है कि क्रूड के भाव जल्दी ही आपको एक सौ पच्चीस के लेवल को ब्रेक करते हुए दिखाई देंगे। इंटरनेशनली नौ हज़ार पाँच सौ के ऊपर हमें लगता है ट्रेड करता हुआ देख सकते हैं। फंडामेंटली जाए तो मार्केट थोड़ा सपोर्टिव दिख रहा है, डिमांड यहाँ पर कंटिन्यूस बढ़ती हुई दिख रही है। आगे समर सीजन भी है आगे, और जो ड्राइविंग सीजन है यू एस के अंदर वो यहाँ पर आता हुआ दिखाई देगा, जिसकी वजह से डिमांड बढ़ सकती है। हमें लगता है कि क्रूड के अंदर खरीदारी का ही ट्रेड लेना चाहिए। नीचे करीबन नौ हज़ार तीन सौ पचास के आसपास के लेवल्स मिले तो खरीदारी ले सकते हैं। बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी रहेगी। नौ हज़ार एक सौ पचास का स्टॉप लॉस लगा है, टारगेट नौ हज़ार छह सौ पचास तक हो सकता है। इंटरनेशनली एक सौ पच्चीस डॉलर तक का हमें लगता है रेजिस्टेंस देखने को मिल सकता है, वहां तक एक बार टारगेट आ सकते हैं। तो क्रूड के अंदर बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी यूज की जा सकती है।
ठीक है, कच्चे तेल में आप कह रहे हैं कि बाइंग ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी बनाई जा सकती है, इस पर आप नज़र रखिए क्रूड में। और नौ हज़ार छह सौ पचास ये टारगेट आपने कच्चे तेल पर दिया है। लेकिन आज नेचुरल गैस में अलग अलग कहानी हुई है। अमेरिका से जिस तरह से एक्सपोर्ट एल एन जी का बाधित हुआ, वहाँ पर जो डिस्टर्बेंस आया, उसका इम्पैक्ट ये हुआ कि यूरोप में नेचुरल गैस के दाम काफ़ी बढ़ गए और फ्यूचर मार्केट में वहाँ पर दाम तेरह परसेंट से ज़्यादा बढ़ गए, क्योंकि टेक्सास के फ्रीपोर्ट एक्सपोर्ट टर्मिनल में आग लगने से एक्सपोर्ट रुक गया। जब एक्सपोर्ट रुका तो वहाँ के डोमेस्टिक मार्केट में सप्लाई बढ़ गई और उसका इम्पैक्ट ये हुआ कि अमेरिका में दाम छः परसेंट से ज़्यादा गिरे और एम सी एक्स पर भी दाम गिरे, लेकिन यूरोप में बढ़ गए। तो अब जरा बताइए पटेल साहब कि क्या किया जाए अभी नेचुरल गैस में?
जी, जिस तरह से नेचुरल गैस का मार्केट हमने पिछले एक साल से देखा है तो शॉर्टेजेस तो है ग्लोबल लेवल पे। जो एनर्जी शॉर्टेज जो है, जो कोल के प्राइस बढ़े थे लास्ट ईयर, उसके साथ नेचुरल गैस भी प्राइस बढ़े थे, क्योंकि चाइना और यूरोप दोनों तरफ से डिमांड काफ़ी स्ट्रांग है और एक यू एस है जो काफ़ी स्ट्रांग यहाँ पे से एक्सपोर्ट कर रहा है। तो ओवरऑल ट्रेंड पॉजिटिव रहेगा। जो कल का इवेंट जो है उसके कारण एक करेक्शन आया, तो ये करेक्शन जो है मुझे लग रहा है बाइंग अपॉर्चुनिटी करना चाहिए, शॉर्ट बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि जैसे जैसे एक्सपोर्ट रिज्यूम होगा ऐसे वैसे वैसे प्राइस रिकवर हो सकती है। तो मुझे लग रहा है छह सौ पच्चीस तक प्राइसेस जा सकते हैं, वहां से वापस से किसी को बाय ट्रेड लेना है तो ले सकते हैं। ऊपर में वापस मुझे लग रहा है सात सौ दस सात सौ बीस के लेवल प्राइस में आ सकते हैं।
तो ये राय आपकी हो गई कच्चे तेल पर और नेचुरल गैस पर। और अभी आप देखिए कि एम सी एक्स पर तेज़ गिरावट है नेचुरल गैस में, करीब करीब साढ़े छः परसेंट नीचे नेचुरल गैस में इस वक्त ट्रेड एम सी एक्स पर हो रहा है। मेटल में अनुज जी आज कहाँ पर नज़र आपकी?
मृत्युंजय जी देखिए, मेटल्स में हमने ट्रेंड पॉजिटिव आते हुए देखा है।
कॉपर की अगर बात करें तो चाइना से डिमांड बढ़ने की वजह से भावों को सपोर्ट मिला है। यहाँ पर हमारी खरीदारी की कॉल रहेगी करीबन सेवन एटी फोर में। यहाँ भी बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी देना चाहेंगे। सात सौ चौरासी के आसपास मिले तो खरीदारी करें, सेवन सेवेंटी नाइन का स्टॉप लॉस लगाएं, टारगेट सात सौ नब्बे सात सौ पचानवे तक हो सकता है। जिस तरीके से डिमांड बढ़ रही है और क्रूड के प्राइसेस ऊपर आ रहे हैं, एक तरीके से एनर्जी क्राइसिस देखने को मिल रहा है, तो कहीं ना कहीं जो सप्लाईज है बेस मेटल की वो यहाँ पे डिस्टर्ब हो सकती है। हमें लगता है कि उसकी वजह से एक अच्छा बाउंस बैक आ सकता है। और साथ में अगर हम टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो पिछले हफ्ते हमने एक अच्छा खासा रिकवरी बेस मेटल में देखी थी, जिसका फॉलो अप हम इस हफ्ते आते हुए देख रहे हैं। एल्युमिनियम, जिंक और कॉपर तीनों के अंदर ही रिकवरी का मोड चालू है। हमें लगता है कि यहाँ पर खरीदारी का ट्रेड कॉपर में लिया जा सकता है।
तो ये राय आपकी कॉपर पे सात सौ चौरासी पर आपने बाइंग की राय दी है। सेवन नाइन्टी फाइव का टारगेट है, सात सौ उन्नासी का स्टॉप लॉस आप कॉपर में लगा सकते हैं, इस पर आप नज़र रखिए। कॉपर के अलावा आ, पटेल जी आपकी नज़र कहाँ पे है? निकल, जिंक, लेड, यहाँ पर क्या ट्रेड लिया जाए?
जी, ओवरऑल ट्रेंड जो बेस मेटल्स में वो पॉजिटिव का था। जैसे ही चाइनीज इकोनॉमी ओपन हुई है तो उसमें हमको तेजी आती हुई दिखी है, लेकिन आज एक करेक्शन आया है और मुझे लग रहा है कि इंट्राडे और शॉर्ट टर्म की अगर देखें तो कॉपर के अलावा मुझे लग रहा है जिंक और एल्यूमिनियम दोनों में और एक करेक्शन कंटिन्यू रह सकता है। तो I think aluminium में वापस से थ्री टू थर्टी सेवन के लेवल से सेल कर सकते हैं। Target down side two thirty three का रहेगा, स्टॉप लॉस जो है टू थर्टी नाइन का रख के एल्यूमिनियम में सेल कर सकते हैं। जिंक में भी मुझे लग रहा है थ्री ट्वेंटी टू के लेवल्स आ सकते हैं, तो उसमें भी सेल ऑन राइज की स्ट्रेटेजी आज के दिन के लिए रखनी चाहिए।
ठीक है, तो इस पर आप नज़र रखिए। मेटल में आपके लिए कहाँ पर ट्रेड के मौके बनेंगे ये हमारे एक्सपर्ट आपको बता रहे हैं। और जिंक इस वक्त करीब करीब आप देखें तो डेढ़ परसेंट की गिरावट के साथ तीन सौ पच्चीस रुपये पैंतालीस पैसे के स्तर पर ट्रेड कर रहा है। अब बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं एग्री मार्केट की, ग्वार की। ग्वार में कल भी तेज़ी थी, आज भी तेज़ी थी और क्योंकि monsoon को लेकर जो खबर आई कि थोड़ी कमज़ोरी है तो उसका इम्पैक्ट हमने देखा। हालांकि अब ये खबर आई है कि monsoon अगले दो दिनों में देश के कई इलाकों में पहुंचेगा, लेकिन monsoon के सिर्फ पहुंचने का मतलब नहीं है, मतलब ये है कि जो ग्वार के खेती वाले इलाके हैं वहाँ पर बारिश कैसी होगी, वहाँ पर monsoon की चाल कैसी रहेगी, इस, इस पर डिपेंड करेगा ग्वार की आगे की चाल। और जो खबर है उसके मुताबिक राजस्थान, खास करके जो पश्चिमी राजस्थान का इलाका है जो ग्वार का, वहाँ पर बारिश कम बताई जा रही है, तो इसी वजह से ग्वार के दाम बढ़ रहे हैं। अट्ठावन सौ तीस क्लोजिंग प्राइस ग्वार का और करीब करीब पौने परसेंट की मजबूती के साथ ग्वार में आज की क्लोजिंग हुई है। अनुज जी बताइए क्या किया जाए ग्वार में अभी कल के मार्केट में?
तीन दिनों की अगर हम देखें क्लोजिंग तो पॉजिटिव क्लोज होता हुआ दिखाई दिया है। आज भी अगर देखें तो मार्केट ने दो दिन पहले का हाई जो था वो ब्रेक किया है।
ग्वार गम के अंदर भी सिमिलर ट्रेंड देखने को मिला है। साथ में क्रूड के प्राइस बढ़े, उससे भी यहाँ पर एक क्लू आता हुआ दिखाई दिया है। जैसा हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ग्वार सीड ग्वार गम में रिकवरी देखने को मिलेगी, तो वैसा ही ट्रेंड यहाँ पर आता हुआ दिखाई दिया है। हमें लगता है कि अभी जो रैली है कुछ एक्सटेंड हो सकती है और जल्दी ही ऊपर में पाँच हज़ार नौ सौ, पाँच हज़ार नौ सौ पचास तक के लेवल ग्वार में देखने को मिल सकते हैं। तो हमें लगता है कि खरीदारी का ट्रेड ग्वार सीड में लिया जाना चाहिए। करीबन पाँच हज़ार आठ सौ के आसपास ग्वार सीड में खरीदारी कर सकते हैं। पाँच हज़ार सात सौ का स्टॉप लॉस है, टारगेट पाँच हज़ार नौ सौ पचास तक हो सकता है। कहीं ना कहीं मॉनसून का डिले होना एक थोड़ा सा सपोर्टिव फैक्टर है। बट अगर हम दूसरी तरफ देखें तो क्रूड के प्राइसेस जो बढ़े हैं उसकी वजह से भी एक थोड़ा सा सेंटिमेंटल सपोर्ट ग्वार को आता हुआ दिखाई दिया है। हमें लगता है कि ग्वार अभी एक दो दिन और पॉजिटिव वे में चल सकता है।
ठीक है, तो आप करें कि अभी और तेज़ी ग्वार में बाकी है। चलिए अब हम शुरू करते हैं सवाल और जवाब। पहला सवाल है महेंद्र का, पूछिए महेंद्र जी।
सर जयपुर से महेंद्र बोल रहा हूँ। मेरा क्वेश्चन एन जी को लेके है। सिक्स फोर्टी एट का मेरा एक लॉट बाइंग है, तो प्रॉफिट बुकिंग है या फिर ऐसे शॉर्ट करेगा?
सिक्स फोर्टी एट पर आपने एन जी बाई किया है, Okay.
Yes sir.
बताइए तपन जी, अभी मार्केट नीचे है, सिक्स फोर्टी वन के नीचे है, क्या करना चाहिए इनको?
जी, आज शाम को इन्वेंट्री के डेटा आएगा और ओवरऑल ट्रेंड जो है वो पॉजिटिव है। डिमांड और सप्लाई दोनों फैक्टर यहाँ पे कर रहे हैं, तो मुझे लग रहा है बाय डिप्स रखना चाहिए। अगर आप एवरेज करना चाहे तो आज करेक्शन अगर एक्सटेंड भी होता है तो छह सौ पच्चीस के लेवल से आप एवरेज कर सकते हैं। ओवरऑल स्टॉप लॉस छह सौ दस का रखिएगा। टारगेट ऊपर में वापस मुझे लग रहा है छह सौ सत्तर और सात सौ दस के आ सकते हैं, तो अपनी पोजीशन फिलहाल स्टॉप लॉस के साथ होल्ड रखिए।
रोहन है नेक्स्ट कॉलर मध्य प्रदेश से, पूछिए Rohan ji.
Good evening sir.
Good evening, पूछिए।
सर चने और गेहूं पर राय चाहिए थी सर। जिस तरीके से कल चने मतलब दलहन में एम एस पी बढ़ाई है सरकार ने, तो चना छह हज़ार हो जाएगा क्या और गेहूं तीन हज़ार इस बार?
बताइए अनुज जी।
देखिए, एम एस पी बढ़ाने के पीछे रीज़न ये है कि जो आगे किसान है वो अच्छा प्रोडक्शन करें। हालांकि चने और गेहूं की फसल ऑलरेडी यहाँ पर हम देख चुके हैं और जो नई फसल आएगी उसको आने में टाइम लगेगा, जो कि डिपेंड करेगा मॉनसून के ऊपर में। और अगर मॉनसून अच्छा आता है तो जो बिजाई होगी अगले साल के लिए वो यहाँ पर अच्छी होती हुई दिखाई देगी। मगर फिलहाल अभी जो सिचुएशन है वो लग रहा है कि चना और गेहूं के अंदर मार्केट थोड़ा सा एक रेंज में रह सकता है। हालांकि चने के प्राइसेस में थोड़ी बहुत हम बाजार में एक रुकावट देख रहे हैं, भाव जो है रुके हुए हैं। वहीं गेहूं के अंदर हम थोड़ी बहुत उठापटक देख रहे हैं। हमें लगता है कि अभी फिलहाल जो सिनेरियो है वो ऐसा ही रहेगा, कोई क्लियर डायरेक्शन आपको देखने को नहीं मिलेगी। जो क्लियर डायरेक्शन आएगी वो आएगी मॉनसून के आने के बाद। तो मुझे लगता है कि तब तक आप वेट कर सकते हैं, क्योंकि मॉनसून अगर सही नहीं आएगा तो तेजी आपको वहाँ पर देखने को मिलेगी।
हम्म, ठीक है, तो इस पर आप नज़र रखकर चल सकते हैं कि क्या ट्रेड आगे आपको लेना है। चलिए आगे बढ़ते हैं और चलिए अब हम हाँ और अब हम बात करने वाले हैं एक महत्वपूर्ण खबर की। बात होगी मॉनसून की, मॉनसून के ताज़ा अपडेट की।
और monsoon पर ताज़ा अपडेट ये है I am D की तरफ से कि दो दिन में महाराष्ट्र पहुंचने की संभावना है और उसके बाद चार दिन में पूरे मुंबई को कवर कर सकता है। गोवा, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश में भी दो दिनों में बारिश मुमकिन है और दो दिनों में तमिलनाडु में भी आ, monsoon की बारिश होगी। monsoon आगे बढ़ने के मजबूत संकेत हैं। अब इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ जुड़ रहे हैं आर के जेनामनी, मौसम विभाग के I am D के सीनियर साइंटिस्ट इस वक्त हमारे साथ जुड़े हैं। जेनामनी जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका Zee Business पर। पहला सवाल आपसे यही कि अब नया आउटलुक आप लोगों का monsoon पर क्या है?
नहीं, आउटलुक यही है कि जो आज हमारा जो महत्वपूर्ण जो मीटिंग हुआ था, सारा देश में साइंटिस्ट पार्टिसिपेट किए थे, तो बिल्कुल monsoon का जो फीचर्स होता है, जैसे विंड होता है वेस्ट कोस्ट में, जैसे प्रेशर ग्रेडियंट होता है और जैसे डेप्थ ऑफ the westerly होता है, बहुत सारा चीज दिखाया गया। अरेबियन सी में कोई कमी नहीं है और उसको देखते हुए जो maharashtra में जो है, जैसे आपने बताया, बिल्कुल जो दो दिन पहले हम साउथ कोंकण और एंटायर गोवा कवर करेंगे, फिर नेक्स्ट टू डेज में we can cover you know more parts of Maharashtra also Bombay. Bombay का जो रेनफॉल है वो इलेवेंथ को भी रेन होगा, फिफ्टी मिलीमीटर से ज्यादा होगा। तो ये सारा देखते हुए और फीचर्स फेवरिंग है, तो बहुत अच्छा बात है कि जहाँ जहाँ monsoon का फेवरेबल सिग्नल आ रहा है, तो हम लोग यही सोच रहे हैं, डिसाइड किया कि हम लोग जो है कंडीशन फेवरेबल है और ये सारा जो है हम फिर इसको बुलेटिन में रिफ्लेक्ट किया। और बाकी जो बे ऑफ बंगाल का जो करंट है तो वो स्लोली बन रहा है, कोई मेजर सिस्टम नहीं है। It does not mean कि monsoon का ऐसे कुछ नेगेटिव कंडीशंस है। हर साल मेजर फीचर्स नहीं बनता है monsoon का। जो अगर कोई monsoon को मॉनिटरिंग करता है या कोई monsoon में you know आप जैसे सभी को मालूम है कि हर साल का monsoon डिफरेंस होता है, इनकी प्रोग्रेस भी डिफरेंस होता है, कभी स्लो होता है कभी फास्ट होता है। ये सब पार्ट ऑफ the monsoon है, इसमें कोई ऐसा नेगेटिव ज्यादा कुछ नहीं है। तो जो है मतलब मेनली जो पेनिनसुलर india है वो अगले चार दिन में कवर होगा।
अच्छा,
और अनदर ये महत्वपूर्ण है कि नॉर्थ ईस्ट india में बाढ़ का स्थिति हो सकता है, तो इसलिए हम लोग रेड ऑरेंज अलर्ट पांच दिन के लिए दिए हैं। बहुत काफी बारिश होने का संभावना है,
तो आप करें कि नॉर्थ ईस्ट में बाढ़ की स्थिति बन सकती है, इसलिए आप लोगों ने ऑरेंज का अलर्ट दिया है।
बन सकते, बहुत ज्यादा बारिश होने वाला, बहुत ज्यादा बारिश होने वाला।
अच्छा अच्छा, ओ बहुत ज़्यादा। कितने दिनों तक सर?
हाँ हाँ, चार पांच दिन हम लोग सिग्नल दिए हैं, ऑरेंज तो दिए हैं, दो दिन रेड दिया है दस और ग्यारह को असम और मेघालय को, क्योंकि डायरेक्टली जो
चार पाँच दिनों तक। बिहार में भी बारिश हो रही है सर, वहाँ पर भी कोई अलर्ट है?
आ, हमारा क्या है ना, वो जो दक्षिण से जो आता है विंड और जो मॉइस्चर भर के आता है वो सीधा असम और मेघालय में ज्यादा बारिश देगा। पर्टिकुलरली सदर्न वेस्ट बंगाल भी होगा, कन्वेक्टिव एक्टिविटी बढ़ेगा बंगाल और बिहार एरिया में। और ये सब देखते हुए हम लोग फिर वार्निंग मेनली असम मेघालय को दिया है, रेड एंड ऑरेंज।
या
ये कितने दिनों तक रहेगा सर वो ये अलर्ट?
ये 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 हम लोग पाँच दिन दिए हैं। जो हमारा जो पीरियड पड़ता है नौ तारीख से जो दस ग्यारह और बारह तेरह पूरा पीरियड में दिए है, उससे ज्यादा होगा दस ग्यारह बारह को।
अच्छा ठीक है। अब जो सर आपने कहा कि अगले तीन चार दिनों में मॉनसून रफ्तार पकड़ेगा, दो दिनों में maharashtra, तमिलनाडु, गोवा, आंध्रा में भी बारिश होगी। ये जो बारिश अभी शुरू होगी इसकी रफ्तार कैसी रहेगी, स्पीड कैसी रहेगी और ये कितने दिनों तक रहेगी? ऐसा तो नहीं कि फिर दो चार दिन बारिश होके फिर रुक जाए मॉनसून, उसको लेकर क्या व्यू?
नहीं देखिए, maharashtra में तो कंटिन्यू रहेगा। maharashtra का मैंने जैसे पूरा बिल्कुल पॉइंट पर बताया कि जो कोस्टल एरिया है, जैसे रत्नागिरी हो, बॉम्बे हो, इवन पालघर तक भी वो बारिश स्पीड अप करेगा। हेवी रेन ज्यादा रिपोर्ट ना हो, लेकिन मानसूनल जो कैरेक्टरिस्टिक्स है रेन और विंड कंडीशन रहेगा।
अच्छा,
ऐसे हम लोग कोई वार्निंग कलर कोड नहीं दिया है, हेवी रेनफॉल ओनली दिया है, सिंपल हेवी रेनफॉल जो होता है sixty millimetre and above for Ratnagiri area या गोवा एरिया, जो दस ग्यारह बारह तारीख को है, दस तारीख नाइट ऑनवर्ड रेन शुरू होगा।
हाँ, हम्म,
तो ये मेनली कोंकण का तो है ही है सिग्निफिकेंट, फिर सब्सिक्वेंटली पेनिनसुला में जो है it depends on actually हमारा प्रेडिक्शन को कितना वो रेनफॉल होता है, it all depends, but Konkan में तो रेन होगा, नो डाउट अबाउट it.
अच्छा ठीक है।
हम्म
देश के ऐसे कौन कौन से एरिया हैं, इलाके हैं जहां पर आपको लगता है कि मॉनसून अभी कमजोर रहेगा?
नहीं, मॉनसून का जैसे मैंने बात किया कि मॉनसून का एडवांस स्टेज है, तो इसमें हम लोग मॉनसून का एक्टिविटी कंसिडर नहीं करते हैं। हाँ, आप अगर पूछेंगे कि यार केरला में मॉनसून का कंडीशन क्या चल रहा है, वो मैं बोल सकता हूँ, लेकिन जो जो एरिया कवर नहीं हुआ है उसके चित्र भी बिल्कुल हमारे पास नहीं है। हम तो मेनली यही सोचते हैं कि मॉनसून पहले ऑल india कवर, हमारा जो मॉनसून का एक्शन होता है पहले मॉनसून का एडवांस देखते हैं till you know cover entire Rajasthan, तो that is our first stage. Then second stage आता है कि मॉनसून का परफॉर्मेंस कैसा है, कौन सा वीक में ज्यादा है, कौन सा एरिया में ज्यादा है, वो फिर आता है फिर उसकी डाटा का एनालिसिस एंड अदर थिंग्स। अभी तो हम लोग मेनली मॉनसून मॉनिटरिंग में ध्यान दे रहे हैं और उसके मुताबिक जो अरेबियन सी ब्रांच है उसमें कोई कमी नहीं है। हाँ, जरूर मेजर सिस्टम है नहीं है, बट ये मेनी ईयर्स में ऐसे होता है। मेजर सिस्टम जरूरी नहीं है कि बनना। मॉनसून तो एक विंड का फीचर्स होता है, मॉइस्चर का होता है, रेन का होता है मेनली। हाँ, कोई कोई मीडिया में ऐसे प्रकाश आता है कि ऐसा हो ऐसा है, बिल्कुल ऐसा कुछ नहीं है।
अच्छा,
एडवांस फेज में monsoon always progress like this in terms of phase, in terms of sometimes slow, sometimes fast. ठीक है।
बहुत इंपॉर्टेंट बात आपने कही है, लेकिन एक कुछ साइंटिस्ट ये कह रहे हैं कि पश्चिमी राजस्थान, सौराष्ट्र, विदर्भ, मराठवाड़ा, यहाँ पर मॉनसून थोड़ा कमजोर रह सकता है, इसको लेकर आपका क्या व्यू?
नहीं नहीं, ये बिल्कुल, ये एक्चुअली बिल्कुल ठीक नहीं है, क्योंकि हाँ ये बोल सकते हैं कि मराठवाड़ा हो, विदर्भ हो या राजस्थान, सौराष्ट्र का कच्छ, ये एरिया रेन कम होता है, बट डज not mean कि मॉनसून का आना या मॉनसून कैसा रफ्तार से आएगा, ऐसा कुछ नहीं है लिंक। एक्चुअली मॉनसून का जो चेंजेस है वो दिन भर दिन बहुत चेंज होता है, मतलब within three days also you know some system can form also. जैसे बे ऑफ बंगाल में आज पहली बार हमको इतना अच्छा क्लाउड मास दिखाई दिया और इवन हम लोग एक सेंट्रल बे ऑफ बंगाल पर सर्कुलेशन भी दिया, हम लोग east central Arabian Sea Konkan coast में भी दिया, सिस्टम दिया, प्रेशर ग्रेडियंट भी बढ़ा है, you know one H P A से पांच H P A it has increase between Ahmedabad and you know Trivandrum. तो बहुत सारा फीचर्स बहुत रैपिडली चेंज हो रहा है, हम मॉनिटरिंग कर रहे हैं। जैसे जैसे हम लोग को एग्जैक्ट मिलेगा then we will talking to you know public media. But अगर कोई बोल रहा है कि ऐसा है, it is very very difficult, we know it कि monsoon का जो वैगरी है बहुत बहुत uh, मतलब डिफरेंस है। What you know people those who have very short term experience they may be giving this judgment, but as from I M D officially I can tell we can only tell three to four days, we cannot tell beyond. ठीक है।
एक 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 क्वेश्चन सर मेरा आपसे और होगा कि ओवरऑल जून का महीना, पूरा महीना आपको मॉनसून के लिहाज से कैसा दिख रहा है? जून के महीने में क्या सामान्य से कम बारिश होगी या ठीक ठाक बारिश होगी?
नहीं, जून का तो हम लोग दिए हैं कि जून में जो है सामान्य से ज्यादा थोड़ा हो सकता है, वो तो मंथली में आया है ऑलरेडी। तो क्योंकि जो सेकेंड हाफ है बहुत सारा features coming back to you know active monsoon, like M J O will come back, then you have other things, Bay of Bengal may be activated. तो बहुत सारा अभी होने का है, but we have to keep and wait and watch. ठीक है,
क्वेश्चन सर, जुलाई के महीने के लिए कोई बदलाव है आप लोगों के फोरकास्ट में?
thank you. No no जुलाई का तो वो जून थर्टी में आएगा एक्चुअली। ठीक है, thank you, thank you.
अच्छा अच्छा, चलिए, बहुत शुक्रिया जैनामनी जी आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, डिटेल में मॉनसून पर बात करने के लिए। तो ये अच्छी बात है कि अगले दो तीन दिनों में देश के कई इलाकों में अच्छी बारिश होगी, मॉनसून रफ्तार पकड़ेगा और खास करके maharashtra में बारिश हो रही है, अगले दो दिनों में होने की संभावना है। गोवा, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, इन राज्यों में मॉनसून पहुंचने की संभावना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब एक बार फिर से लौटते हैं सवाल जवाब पर और अगला सवाल है जगदीश का। पूछिए जगदीश जी।
रतन जी नमस्कार।
नमस्कार, पूछिए।
क्रूड ऑयल जनवरी जून का नौ हज़ार चार सौ का कॉल लिया हुआ है दो सौ पचास रुपए में, तो होल्ड करूं या स्टॉप लॉस ट्रेल करके आगे खड़ा रहूं?
नौ हज़ार चार सौ की दो कॉल आपने क्रूड पर ली है, बताइए तपन जी क्या किया जाए?
जी बिल्कुल इन the money है और प्रॉफिट भी मिल रहा होगा। मुझे लग रहा है पोजीशन होल्ड ही रखनी चाहिए। ओवरऑल ट्रेंड जो है बुलिश है और जैसा अनुज ने भी बाय कॉल दिया है, हमारा भी सेम बाय कॉल है, नौ हज़ार तीन सौ पचास के लेवल से बाय कर सकते हैं। टारगेट ऊपर में मुझे लग रहा है नौ हज़ार छः सौ पचास, नौ हज़ार सात सौ का आ सकता है, तो इस हिसाब से कॉल की वैल्यू भी बढ़ेगी। तो पोजीशन अपनी होल्ड रखे, प्रॉफिट मिलेगा।
ठीक है, नेक्स्ट कॉलर सनी है इंदौर से, पूछिए।
सर मैं पूछना चाहता हूँ कि सिल्वर में अभी आगे का कहाँ तक बॉटम कहाँ तक बनेगा सर यहाँ पर?
सिल्वर में कहाँ तक बॉटम बनेगा? इकसठ हज़ार आठ सौ के नीचे है एम सी एक्स पर चांदी का भाव, करीब करीब आधा परसेंट की कमजोरी है, तीन सौ पाँच रुपये नीचे है। अनुज जी बताइए।
देखिए, सिल्वर में अभी जो ब्रॉड रेंज बनी है वो नीचे में करीबन साठ हज़ार पाँच सौ और ऊपर में तिरसठ हज़ार, तो इस रेंज को आप फॉलो करें। ये रेंज अभी कंटिन्यूस मार्केट में काफ़ी दिनों से इंटैक्ट हुई हुई है। तो अगर मार्केट नीचे, जैसा कि एक्सपेक्टेशन है कि अगर मार्केट जितना नीचे आएगा उतना अच्छा बाय बनेगा, तो अगर साठ हज़ार पाँच सौ के आसपास मिलता है या साठ हज़ार के आसपास, तो एक वो बॉटम हो सकता है जहाँ से आप खरीदारी का ट्रेड बना सकते हैं। अब फिलहाल अभी जो रेंज है ये हमें लगता है कि मार्केट में इंटैक्ट रहेगी।
ठीक है, ओके, तो यही रेंज रहेगा। तीन सौ रुपये के आसपास की गिरावट अभी चांदी में दिख रही है, इकसठ हज़ार सात सौ बीस का लेवल। ठीक है तपन जी, रुपया काफ़ी कमज़ोर हुआ, ऑल टाइम लो पे आज पहुंचा डॉलर के मुकाबले। वजह यह है कि क्रूड ऊपर जा रहा है और विदेशी निवेशकों की बिकवाली हो रही है इंडियन इक्विटी मार्केट में। उसका इम्पैक्ट हमने देखा कि रुपया आज एक बार फिर से ऑल टाइम लो पे पहुंचा है, सतहत्तर इक्यासी ये रुपए का ऑल टाइम लो है जो आज टच किया है। और इस साल अब तक सात परसेंट की गिरावट आई है रुपए में। इंडेक्स डॉलर का साढ़े सोलह परसेंट बढ़ा है इस साल और मई में डॉलर का भाव एक सौ पाँच के ऊपर निकल गया था। तो आप जरा बताइए कि क्या होगा अभी रुपए में आगे।
जी, जिस तरह का मार्केट है और जिस तरह के इन्फ्लेशनरी प्रेशर है, मुझे लग रहा है रुपया और कमजोर हो सकता है, खास करके जब तक क्रूड ऑयल के प्राइसेस कंट्रोल में नहीं आते, मुझे लग रहा है उसका प्रेशर रुपये पे रहेगा। और ओवरऑल ग्लोबल सिनेरियो भी हम देखें तो डॉलर इंडेक्स और बॉन्ड दोनों में बढ़ोतरी है, तो जिसका भी प्रेशर रुपये पे रह सकता है। नो डाउट आर बी आई कोशिश कर रही है कंट्रोल करने के लिए इन्फ्लेशन को और रेट हाइक भी किया है, लेकिन ओवरऑल जो अपने इंपोर्ट बेस्ड इकोनॉमी है, मेजरली क्रूड ऑयल गोल्ड, तो उसके हिसाब से रुपये पे प्रेशर बन सकता है। मुझे लग रहा है अठहत्तर एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस रहेगा, वहाँ तक प्राइसेस जा सकते हैं। उसके ऊपर अगर जाता है तो अठहत्तर चालीस के लेवल जा सकते हैं। ओवरऑल जो ब्रॉड रेंज मुझे सपोर्ट दिख रहा है वो है सतहत्तर पॉइंट टेन का, तो वो ब्रेक जब तक ब्रेक नहीं होता तब तक के लिए रुपी जो है वो कमजोर ही रह सकता है।
ठीक है, नेक्स्ट कॉलर कीर्तन सिंह हैं राजस्थान से, पूछिए।
सर नमस्ते।
नमस्ते, पूछिए।
सर ग्वार पे क्या करना चाहिए अभी?
ग्वार पर अभी क्या करना चाहिए? ओके, बताइए अनुज जी, कल जब मार्केट ओपन होगा तो ग्वार में क्या इस लेवल पे जो क्लोजिंग का प्राइस है आज का, अगर आ, इससे थोड़ा ऊपर भाव दिखता है तो बाइंग कर लेनी चाहिए?
हाँ जी सर।
देखिए, पाँच हज़ार आठ सौ तीस के आसपास का क्लोजिंग है। हमें लगता है कि पाँच हज़ार आठ सौ तक बीस से तीस रुपये अगर भाव नीचे आते हैं, क्योंकि इतना मोमेंटम इसमें रहता है, तो पाँच हज़ार आठ सौ के आसपास आप खरीदारी कर सकते हैं। हमें लगता है कि ऊपर में पाँच हज़ार नौ सौ, पाँच हज़ार नौ सौ पचास तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं। पाँच हज़ार सात सौ पे स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। जिस तरीके से हमने पिछले तीन दिनों में अच्छे खासा एक मोमेंटम देखा है, पॉजिटिव क्लोजिंग देखी है, तो ग्वार सीड में, ग्वार एक्स में, ग्वार गम के अंदर हमें लगता है कि एक, एक दो दिन के पर्सपेक्टिव से कुछ और बाउंस बैक यहाँ पर आ सकता है, तो आप इंट्राडे पर्सपेक्टिव से खरीदारी का ट्रेड बना सकते हैं।
नेक्स्ट कॉलर अमित गुप्ता हैं, पूछिए गुप्ता जी।
सर नमस्कार।
नमस्कार, पूछिए।
सर मेरा सवाल है ग्वार सीड पर है। सर फिजिकल में ग्वार सीड पूरे फिजिकल नॉन ट्रेड पर आ गई है।
क्या क्या सवाल दूसरा, क्या सवाल जरा दोहराएं अपना आप।
सर मेरा सवाल है ग्वार सीड पर है, पूरे सीजन में ग्वार सीड अपने लोएस्ट लेवल पर आ गई फिजिकल में।
हाँ
तो सर ये बताइए, जब शॉर्टेज थी सीजन में ग्वार सीड में कम बुआई हुई थी, पच्चीस परसेंट फसल थी, तब तो उसके बाद इकतालीस में तेजी क्यों नहीं आई?
देखिए आपकी आप, मैं सवाल तो ठीक से नहीं सुन पाया, लेकिन ठीक है, आप कह रहे हैं कि इस सीजन के लोवेस्ट प्राइस पे है। अनुज जी बताइए ओवरऑल व्यू लॉन्ग टर्म का
देखिए, लोवेस्ट प्राइस पर है। हमने लास्ट इंटरव्यू में भी डिस्कस किया था कि लोवेस्ट पर है तो बाउंस बैक आना चाहिए, तो वैसे ही बाउंस बैक देखने को मिला है। हालांकि छह हज़ार इसके लिए काफ़ी क्रूशियल एक रेजिस्टेंस रहेगा। आगे की तेजी आने के लिए छह हज़ार को के लेवल को ब्रेक करना बहुत इंपॉर्टेंट है, मगर जो लेवल्स अभी खड़े हैं पाँच हज़ार आठ सौ तीस के आसपास, तो मुझे लगता है कि एक इंट्राडे पर्सपेक्टिव से, एक short term trading point of view से खरीदारी के रेट बन सकते हैं। छह हज़ार के ऊपर अगर मार्केट चलता है और क्लोज होता है वीकली बेसिस पर, तो आपको आगे की और रणनीति देखने को मिलेगी, मगर फिलहाल अभी शॉर्ट टर्म के लिए पाँच हज़ार आठ सौ के आसपास खरीदारी का ट्रेड बना सकते हैं।
क्या? चलिए, बहुत शुक्रिया अनुज जी आपका, तपन पटेल जी आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, बताने के लिए कहां पर कमाई के मौके बनेंगे।